दोस्तों, आज हम किसी दवा के बारे में बात न करके आज हम लोग बात करेंगे कि होम्योपैथिक दवाइयाँ किस तरीके से काम करती हैं। कई बार उत्सुक व्यक्ति या ईगर पर्सन जब मेरे क्लिनिक में आते हैं और वो पूछते हैं कि how does it works, ये किस तरीके से काम करते हैं, या कई बार मुझे कमेंट बॉक्स में भी आया है कि how homeopathic medicine works, homeopathic दवाइयाँ किस तरीके से काम करती हैं। तो इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपको पहले एक बात बताऊं कि होम्योपैथिक दवाइयाँ किस तरीके से उनका रिकॉर्ड हुआ, कैसे वो आ, बनाई गई, ये सिस्टम कैसे हुआ, उसके बारे में थोड़ा बताता हूँ। होता यह है दोस्तों, जैसे एक फैमिलियर दवा लेते हैं हम लोग, कुचिला सीड यानी नक्स वोमिका, ठीक है। तो नक्स वोमिका से जो दवा बनाई गई उसमें ये तरह तरह के लक्षण है, ये पता कैसे चला? बुक्स में लिखा हुआ है ना, नक्स वोमिका के ये लक्षण है, ये लक्षण है, ये लक्षण है, ऐसे हैं, ये पता कैसे चला? सो कुचिला सीड से जो दवाई बनाई गई उसको पहले, सबसे पहले पाँच छः सात या जितने भी हैं हेल्दी ह्यूमन बीइंग जिनके शरीर में कोई रोग नहीं है, उन लोगों पर ये, उन लोगों को ये दवा दी गई। और कुछ दिनों बाद नक्स मोस्चाटा, नक्स वोमिका के लक्षण उन लोगों में आने लगे और उस लक्षण को फिर डॉक्टरों ने या जिन्होंने प्रूव किया था उसको नोट करते गए। इस तरीके से दवाइयों के लक्षणों के बारे में हमें पता चला, ठीक है। अब आता है ये बात आता है कि ये दवाइयाँ काम कैसे करती हैं। चलिए, नक्स वोमिका के लक्षण तो आपको पता चल गए। अब एक पेशेंट आया जिसका लक्षण हूबहू नक्स वोमिका से मिलता है, तो हम उसको नक्स वोमिका दवा देते हैं। इस तरीके से होम्योपैथिक ट्रीटमेंट होता है। पर इसके पीछे लॉजिक क्या है ये सब जानते हैं, यहाँ तक तो सबको पता है। मैं जो आगे बताने वाला हूँ हो सकता है ये काफ़ी लोगों को पता हो, डॉक्टरों को तो होगा ही पता। क्या ऐसा होता है कि वो मेडिसिन वो पेशेंट को क्योर कर देती है? क्योंकि जो लक्षण नक्स वोमिका में है कॉन्स्टिपेशन के, वही पेशेंट में भी है, दोनों सेम है तो क्योर कैसे होगा? सो एक उदाहरण देता हूं दोस्तों। समझिए आप सो के उठे सवेरे सवेरे और सडनली आपको 20 किलो का जो एक वजन है वो उठाने को कहा गया।
एक्सपीरियंस कीजिए या अनुभव कीजिए, सोचिए। आप नींद से उठे और सामने 20 किलो उठाने के लिए कहा गया, आप उठा लेंगे, लेकिन तकलीफ होगी आपको, कुछ डिस्कम्फर्ट फील करेंगे। और दूसरा एग्जाम्पल है कि आप कोई काम कर रहे हैं, समझिए एक्सरसाइज कर रहे हैं, वो आप ही हैं, कोई बॉडी बिल्डर की बात नहीं कर रहा हूँ, सेम पर्सन, वो एक्सरसाइज कर रहा है और उस समय उसको बोला गया कि 20 किलो उठाओ, तो वो आसानी से उठा लेगा। ठीक है। कोई बीमारी, कोई बैक्टीरिया या वायरस जब हमारे बॉडी को अटैक करता है, जब हमारा रेजिस्टेंस पावर लो होता है तभी अटैक करता है। चार लोग ठंडी में जा रहे हैं अगर, तो चारों को सर्दी होगी ये ज़रूरी नहीं है, उसमें के एक को होगी, दो को होगी, पर उन्हीं को होगी जिनका रेजिस्टेंस पावर लो है। ठीक है। अब जिसकी हम बात कर रहे थे वो करते हैं, क्या लॉजिक है इसके पीछे। समझिए किसी को कॉन्स्टिपेशन है, ठीक है, उसको नक्स वोमिका दवा देना है और उसके कॉन्स्टिपेशन की इंटेंसिटी है 20%, फॉर एग्जाम्पल एक उदाहरण ले लेते हैं, तो हम नक्स वोमिका दवा ही देंगे उसको, लेकिन वो पोटेंसी चुनते हैं जिसकी इंटेंसिटी 30% हो या 40% हो या 25%, मोर देन 20। अगर 40 गए तो एग्रेवेशन होगा, 30 गए तो भी एग्रेवेशन होगा। अगर ये 20 है, आप 25 गए या 21 गए तो एग्रेवेशन होगा, लेकिन पता नहीं चलेगा, तकलीफें बढ़ेंगी लेकिन पता नहीं चलेगा क्योंकि वो बहुत माइन्यूट है। ठीक है। अब पेशेंट की इंटेंसिटी है कॉन्स्टिपेशन की 20% और हम दवाई चुन रहे हैं 25 वाली, वो दवा चुन के हम उस पेशेंट को दे देते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया, ये दवा एक ह्यूमन बीइंग में अपने सिम्टम्स ला देती है। तो होता क्या है, आदमी का जो रेजिस्टेंस पावर होता है, वाइटल फोर्स होता है, वो उस बीमारी से, आर्टिफिशियल बीमारी से लड़ता है।
और वो आर्टिफिशियल बीमारी की इंटेंसिटी कितनी है? 25% मोर देन ओरिजिनल डिजीज, जो उसकी वास्तविक बीमारी है उससे ज़्यादा। ठीक है, वो वही हो गया। आप एक्सरसाइज करने गए हैं, कर रहे हैं एक्सरसाइज, 20 किलो से ज़्यादा का एक्सरसाइज कर रहे हैं, मेरी बात समझ गए? इसीलिए मैंने वो उदाहरण दिया था। उसके बाद 20 किलो उठाना आपके लिए आसान हो जाएगा। उसी तरह यहाँ पर जो आर्टिफिशियल डिजीज़ है, यानी कृत्रिम बीमारी जो दवाई ने पैदा किया हुआ है, वो उसकी इंटेंसिटी 25% होने की वजह से जो हमारा वाइटल फोर्स उससे फाइट कर रहा है, या जो रेजिस्टेंस पावर हमारा है, वो उससे फाइट करते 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 समय अपने आप को अपलिफ्ट करेगा, ऊपर बढ़ाएगा, क्योंकि उसे हराने के लिए फाइट कर रहा है ना, तो उसको अपलिफ्ट करना पड़ता है। जैसे हमारी सेम बॉडी है, फॉर एग्जांपल, हम पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन जिम में जाते हैं, थोड़ा पंप अप होता है, 2 महीने बाद वो आर्म्स अच्छे पंप हो जाते हैं। बॉडी हमारी वही है, लेकिन हमारे बॉडी को हम जिस तरीके से चाहें उस तरीके से ढाल सकते हैं, जिस तरह चाहें उस तरह फ्लेक्सिबल बना सकते हैं, आप जैसा चाहे वैसा सोच सकते हैं। इस तरह का मास्टरपीस मास्टर ने बनाया है। तो 25% इंटेंसिटी से लड़ते हुए वाइटल फोर्स या रेजिस्टेंस पावर अपलिफ्ट होता है, और कुछ दिनों बाद, क्योंकि जो आर्टिफिशियल डिजीज है वो ज़िंदगी भर थोड़ी रहेगी, कुछ दिनों बाद वो चली जाती है, कुछ दिनों बाद वो चीज़ें हट जाती हैं, आर्टिफिशियल जो कृत्रिम है, जिसकी इंटेंसिटी 25 थी, अब सामने कौन बचा है? 20% वाला। तो जो हमारा रेजिस्टेंस पावर अपलिफ्ट हुआ है, ऊपर उठा है, 25% वाले से लड़ते समय वो सामने 20% वाला आ गया, यानी कमजोर आ गया, तो उसको फाइट करके उससे ये डिफीट कर देता है हमारा रेजिस्टेंस पावर। यानी हमने किसी बैक्टीरिया को नहीं मारा, किसी वायरस को नहीं मारा, कोई पैथोलॉजिकल जो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया उससे फाइट नहीं किए हैं, हमने अपने वाइटलिटी को अपलिफ्ट किया है, अपने रेजिस्टेंस पावर को अपलिफ्ट किया है, और अपलिफ्ट रेजिस्टेंस पावर ने उस पैथोलॉजिकल माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हटा दिया।
There was no antibiotic, ठीक है। तो ये अपलिफ्ट किया हुआ रेजिस्टेंस पावर काफ़ी दिनों तक रहता है, जब तक कि इसको आप डिस्टर्ब न करें ड्रग्स से, अल्कोहल से, या कोई ऐसी कोई मेजर इमोशनल फैक्टर आ जाए जिससे वाइटल ऑर्गन वाइटलिटी फिर से नीचे आ जाए। अगर ऐसे सिचुएशन ना आए तो आपकी वाइटलिटी ऊपर ही रहती है, यानी रेजिस्टेंस पावर हाई रहता है। उसके बाद जब 20 इंटेंसिटी का कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आएगा तो उसे ये अपने आप डिस्ट्रॉय कर देगा। इसलिए होम्योपैथिक दवाइयों से जो क्योर होती है ना, वो परमानेंट क्योर होता है, क्योंकि आपने किसी बैक्टीरिया को नहीं मारा, आपने अपने आप को अपलिफ्ट किया है। वो कहते हैं ना कि दो लाइन है, एक लाइन से बड़ा बनो। जैसे एक लाइन खींच दिया गया है, ये लाइन है, इससे बड़ा बनिए, तो बहुत बार क्या होता है, आदमी इसको मिटा देता है। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि अपने आप को बड़ा कर देता है वो आदमी, एक यहाँ से यहाँ तक लाइन खींच के। यही homeopathy है। तो उसका ग्रोथ परमानेंट होता है। यहाँ पे हम दूसरे को हार्म नहीं करते, अपने आप को बड़ा करते हैं। So such a wonderful science this is. कितनी खूबसूरत साइंस है। आप सिर्फ ठीक नहीं होते उस बीमारी से, आपकी वाइटलिटी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि उसके बाद फिर कभी वो बीमारी आई तो उसे वो पहले ही हरा देता है, यानी रेजिस्टेंस पावर आपका बढ़ जाता है, अपलिफ्ट हो जाता है। इस तरीके से होम्योपैथिक दवाइयाँ काम करती हैं। ऐसे तो बहुत जगह लिखा है लाइक्स क्योर लाइक्स, बट बहुत लोगों को ये बातें नहीं पता। मैं जानता हूँ मेजॉरिटी को पता होगा ये बात, जो होम्योपैथिक साइंस जिन्होंने पढ़ा होगा, जो जानते हैं, उन्हें तो पता होगा ही, लेकिन एक आम आदमी के दिमाग में ये बातें हमेशा घूमते रहती हैं, यार ये इतनी छोटी गोली कैसे काम करती है, और एक बार ठीक हो जाए तो जल्दी वो बीमारी आती नहीं, how it could be. Otherwise ऐसे होता है कि जैसे सर्दी हुई, डस्ट एलर्जी है, तो सिट्रीजिन या एविल लिए, सर्दी ठीक हो गई, फिर डस्ट में गए, फिर डस्ट एलर्जी हो गई। यानी पॉजिटिव फैक्टर डस्ट है अगर, तो आप जाएंगे तो वहाँ से परेशान होके ही आएंगे। पर homeopathy क्या करता है, आपके बॉडी में ही ऐसे सिस्टम बना देता है, आपका रेजिस्टेंस पावर बढ़ा देता है वो डस्ट से लड़ने के लिए। तो डस्ट में जाने के बाद भी आपको कुछ नहीं होता। That is permanent cure.
यही पूरे बॉडी का क्योर है। मेरे ख्याल से दोस्तों मैं जितनी अच्छे से समझा सकता था सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने का कोशिश किया, और ये आशा करता हूं कि आप लोग ये बातें समझ गए होंगे। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल होगा आपका तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कोई मशवरा होगा तो ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। अगर मुझे अच्छा लगा वो मशवरा तो ज़रूर मानूंगा और डिफ़िकल्टीज़ आपकी जो रहेगी उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।